हलो दोस्तों आप सभी का प्राइड में वेलकम हैं दोस्तों आज हम लोग यहाँ पर SSC CPOSI 2022 के एकजाम में आए हुए वन वर्ड के सभी कुष्चन यहाँ पर देखने वाले हैं ठीक है और यहाँ पर मैंने आपको की मदद करते हैं ठीक है तो आप लोग अपने साथ pen और copy लेकर के जरूर बैठेगा और यहाँ पर जो है थोड़ा सा आप लोग देख लीजिए कि किस किस topic से आपके SSC CPO में कौन-कौन सा question आया हुआ है और यह सभी questions जो है आपके जो सीजल मेंस होने वाला है CHSL आगे होगा ठीक है हर एक exam के लिए बहुत ज्यादा important है ठीक है तो आप लोग पूरा जरूर लगाईएगा और एक एक word अच्छे से समझते हुए जरूर चलें ठीक है तो यहाँ पर one word के total जो है 47 question है इनको हम लोग पूरा solve करेंगे idioms हमने आपको करवा है दिये हैं बाकी synonym जो भी लिखा है ठीक है आप लोग इनको देख सकते हैं कितने question यहाँ से पूछे गए हैं तो अगर vocab देखे हैं तो total 277 question केवल vocab से आए हुए ठीक है वहीं अगर हम लोग यहाँ पर grammar की बात करते हैं तो grammar का weightage देखिए यहाँ केवल 84 question है ठीक sentence improvement है 52 और common error बहुत कम question है दो तीन question है एक shift में आ रहे थे इसमें ठीक है बाकी फिलिंदा blanks वगरा है तो grammar से केवल 84 question है तो आप लोग समझ सकते हैं कि जो यहाँ पर vocab कितनी जादा important हो जाती है आपके लिए और मैंने पहले भी आपको पूरा करवाया आपको पूरा मिल जाएगा playlist आप लोग देख लिजिए वहाँ पर आपको पूरा उसमें मैंने separate करके हर एक की playlist बनाए हुई है आप लोग एक बार जरूर देखें उसको ठीक है और पूरा वकायव आप लोग cover करके जाए अपने exam के लिए ठीक है तो चलिए फिलाल start करते है फर्स्ट कुस्चन है आपके सामने आप लोग कोसिस करें कि मेरे बताने से पहले answer अपना जरूर निकाले ठीक है इसका आपको बताना है कि one word में हम लोग इसको क्या बोलेंगे ठीक है तो astute का meaning क्या होता है यह आपके लिए काफी जाधा important है astute ठीक है इसका मतलब होता है गहरी समझ होना किसी चीज़ की ठीक है astute तो इस चीज़ को आप लोग देखें आपर तो power up judgment, clever and judicious यानि कि जिसके अंदर मतलब judgment करने की बहुत अधिक power है जो बहुत clever है ठीक judicious है उसको हम लोग क्या बोलेंगे ठीक है तो यहाँ पर आपके पास चार आपसन है पहला आपसन है सिर्क, स्रीक है और दूसरा है स्र shrift, तीसरा है shrubbed और fourth आपसन है strike, सभी जो है एक दूसरा है समें मिलते जूलते हैं ठीक है तो चलिए देखते हैं इसमें तो एक एक वाड़े की पहले हम लोग meaning देखते हैं इसमें देखें जो श्रीक लिखा हुआ है इसका meaning क्या होता है, इसका मतलब होता है cheek क्लकारी, cheek na और इसको अगर English में कहें, तो scream बोलेंगे, ठीक है, इसको बोलेंगे क्या, scream, S-C-R-E-A-M, ठीक है, scream, और next है स्रिफ्ट, स्रिफ्ट का meaning क्या होता है, इसका meaning होता है, जैसे अपना जो है, अपनी guilt को, मतलब की अपनी guilt को जो है, सुईकारना, ठीक, अपनी guilt को सुईकारना, यानि कि आप इसको कह सकते हो, confession, ठीक, confess करना, ठीक है, जैसे आप लोगे movie अगर हम देखा होगा, कि जाते हैं, वहाँ पर church में, और father के सामने बैटके, अपना पूरा गलती बताते रहते हैं, कि आज मैंने इनको मारा है, या फिर कुछ movie में भी दिखाते हैं, कि आज मैं उ गलती को स्विकार करना, किसी पुझारी के पास, आचार के पास जाकर के अपने पाप का अपनी गलती का स्विकार करना, ठीक है, तो इसको हम लोग confession बोलेंगे, ठीक है, confession इसका meaning होगा, आप लोग लिख लेजेगा, confession ठीक है, और next हमारे पास script, ठीक है, script का meaning क्या होता है, चालाक चातूर बुद्धिमान ठीक है चालाक चातूर बुद्धिमान बोलेंगे इसको चालाक होता चातूर बुद्धिमान और इंग्लिस में कहें तो आइस्ट्यूट ठीक है आइस्ट्यूट बोलेंगे इसको आइस्ट्यूट बोलेंगे इसको ठीक है और और क्या कह सकते ह को कैनी के बाद और क्या हो जाएगा जैसे यहां पर सार्प विट्टेड ठीक है यह भी एक्जाम में खुब पूशा आता है यहां पर हम केवल वही वट भॉर्ट बता रहे है जो आपके ली पूछा आते हैं इस्टीूट को इसमें statement में मिल लही रहा है astute तो इसका मतलब यह है कि आपका यही वाला answer हमारा correct होगा stripped ठीक इसका meaning होता है चालाग चतूर ठीक astute कैनी सारव बिट्टे ठीक और next हमारे पास जो option है वो है strike इसका meaning क्या होता है इसका meaning होता है यह दरसल एक प्रगार का word होता है ठीक पच्छी यह एक word होता है तो इसकी meaning आपको ज़्यादा ध्यान रखने की जरूरत नहीं है ठीक यह ऐसे ही word है आप इन तीनों के meaning ज़रूर ध्यान रखो ठीक आगे बढ़ते हैं second question हमारे पास एक एक word का आपको पूरा है पर meaning दिखा रहे हैं ठीक है पता रहे हैं हम तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा important हो जाता है और चले आगे देखते है second number question है one who does a thing for pleasure and not as a profession यह exam में कई बार आचुका है ठीक हार एक exam में पूछा गया है इसको क्या बोलते है मतलब जो किसी काम को profession की ज़रा नहीं करता है कि वो अपने pleasure अपनी खुसी के लिए करता है उसको हम लोग amateur बोलते हैं ठीक है amateur का जाता है इसको आप लोग इसको जानते ही होंगे ठीक है और बाकी जो word है performer जो perform करते हैं professional आपको पता है aesthetic ठीक है aesthetic एक्जाम में खुब आ गयता है ठीक है इसका मतलब क्या होता है पुजारी सन्यासी जो होता है उसको aesthetic बोलते हैं आगे बढ़ते हैं question number 3 है इसको देखिए हाँ पर a place for storage arms and ammunition इसको बोलते हैं क्या जहां पर arms और ammunition रखा जाता है कि युद्ध का जो हथियार होते है युद्ध के उनको जहां पर रखा जाता है उसको क्या बोलते हैं तो wardrobe हो गया warehouse, granary, arsenal क्या बोलते हैं उसको इसको बोलते हैं arsenal ठीक है इसको क्या बोलते हैं arsenal कहा जाता है wardrobe क्या होता है almari होता है कपले रखने की और वेर हाउस ये भी ये गोदाम होता है ग्रेनरी जहां पर अनाज रखा जाता है उसको ग्रेनरी कहते हैं ठीक है तो ये सभी आसान वर्ड है आरिजनल इसका करेक्ट एंसर होगा नेक्स्ट हमारे पास कुश्चन नंबर फोर है इसको देखें कम लोग इवोकिंग एकीन सेंस आप सैडनेस और रिग्रेस ठीक है रिग्रेट ठीक है यानि कि सैडनेस और रिग्रेट यानि कि अपसोस या फिर दुख ठीक है सैडनेस मतलब क्या दुख दुख को इवोक करना यानि कि बढ़ाना उसको क्या बोलते हैं तो पंजेंट है एक्रिमोनियस बोलेंगे इसको ठीक है एक्रिमोनियस एसी आर आई एक्रिमोनियस आप लोग लिख लेना इसको एक्रिमोनियस पूरा लिख लेना ठीक है एक्रिमोनियस हो गया बिटर हो गया और एक्यूट हो गया ठीक है एक्यूट बोलेंगे इसको तो यह सभी इंपोर्टे वीटल इसको वीटल का जाता है ठीक है मतलब जो दिल कुछ हो जाए ठीक है और नेक्स्ट हमारे पास impactful impact से बना है जिसके उपर impact हो जाए ठीक है और अनफेक्टिंग ठीक है जो अनफेक्ट हो किसी चीज़ से उसको बोलेंगे ठीक है तो यहाँ पर correct answer कौन सा होगा आपसन नमबर B होगा यहां पर हमारा correct option, poignant ठीक है, यह होगा हमारा correct answer, ठीक है, evoking a keen sense of sadness और regret, इसको बोलते हैं, poignant, next question देखेंगे हम लोग, question number 5 है, profitable, yielding, financial gain, ठीक है, यानि कि जो profit है, लाव है जहां पर, ठीक है, जहां पर फायदा हो रहा है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे ठीक है, तो profits related कोई word इसमें है कि नहीं है, ठीक है, आपको यह देखना है, तो पहला option है ludicrous, next है lucrative, और ludite और lagar, क्या बोलेंगे इसको, तो ludicrous, इसका meaning क्या होता है, तो ludicrous जो होता है, इसका meaning होता है, कह सकते हो, क्या बोलेंगे इसको, इसको बोलेंगे, nonsense, ठीक, nonsensical, nonsensical, ूट पटांग बोलते हैं इसको, ठीक, ऊट पटांग, उट पटांग अजीबों गरीब, जो है ठीक, उसको बोलते हैं ludicrous, उट पटांग, ठीक है, आप इसको ingles में कह सकते हो, नonsensical, ठीक, nonsensical, या फिर इसको कह सकते हो, fantastical ठीक है या फिर absurd हाँ इसको absurd बोल दो ठीक absurd absurd कह सकते हो ठीक है तो यह इसका जो है अच्छी वर्ड हो जाएंगे absurd इसका ठीक सिनोनिम हो जाएगा next हमारे पास है lucrative ठीक है lucrative होगा इसका correct answer इसका meaning होता है जो lab प्रद हो ठीक है lab देने वाला हो economical ठीक है fruitful ठीक है यह सब इसका सिनोनिम हो जाएगा तो हमारा correct option होगा option नंबर बी ludite का meaning क्या होता है तो जो ludite होता है इसका meaning जो होता है वो होता है person opposed to new technology ठीक है मतलब कि कोई बक्ति जो नई technology के खिलाप हो उसको बोलते हैं ludite ठीक है और लगर क्या होता है लगर का meaning होता है कुली ठीक है यह होता है कुली जो समानोन धोते है ठीक है उनको बलते हैं लगर ठीक है इसको प् Q पोर्टर कह सकते हो, पोर्टर हो जाएगा, ठीक है, और क्या बोलते हैं, हीवर भी बोलते हैं, इसको हीवर, हीवर, बोलेंगे, पोर्टर, हीवर, कुली, ठीक है, तो option number B, इसका जो है, correct answer हो जाएगा, next question पर चलेंगे, question number 6 है हमारे पास, one who takes a dark view up, ठीक है, मतलब कि जो चीज लोग answer करिए, यहाँ पर है, पहला आपसे ने, patent, periscope, polyglot, और pessimist, ठीक है, तो इसको बोलते हैं, हम लोग pessimist, एक होता है, optimist, एक optimist word भी होता है, ठीक है, optimist भी होता है, यह मतलब bright side को देखता है, ठीक, जैसे यहाँ पर dark है, तो यह bright को देखता है, मतलब जो आसावादी ह ठीक है, जो positive sensor में चीज़ों को देखे, और जो dark side में देखता है, वो होता है, pessimist, ठीक है, जो negative way में चीज़ों को देखता है, उसको pessimist बोलते हैं, ठीक है, दोनों word important है, आप लोग इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है, बाकि यहाँ पर अगर बात करें, patent की, तो patent का meaning क्या होत आगे बढ़ते हैं, a person who introduces the performance or content in a variety, ठीक है, तो इसको क्या बोलेंगे, मतलब कि यह statement का meaning क्या है, कि ऐसा व्यक्ति, जो introduce करता है, performance और contestants को, यानि कि कि किसी सो में, जो वहाँ पर जो प्रदर्शन करने वाले होते हैं, उनको introduce कराने काम करता है, ठीक, जैसे कोई सो आप देख राजो सिरी वास्ता हो, ठीक है, इस तरीके से मतलब जो नाम बताता रहता है कि कौन आ रहा है अब, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है, तो फर्स्ट आप्सन है, हमारे पास कैली ग्राफर, नेक्स्ट है कंपेर, और साइफर, इसका करेक्ट एंसर क्या होगा, तो जो होता है, इसका मेनिंग होता है, एपर्सन आप इक्वल रैंक, एपर्सन आप इक्वल रैंक, स्टेटस एबिलिटी, यानि कि जो एक ही क्वालिटी की वेक्ट तो होते हैं, उनको कंपेर कहा जाता है, ठीक है, इसको आप साथी समकच्छ भी कह सकते हो, हम जोली कह सकते हो ठीक है, partner कह सकते हो इसको partner ठीक है इसका meaning होता है partner और compare क्या होता है compare हमारा isका correct answer होगा जो लोगों को introduce करता है उसको हम लोग compare बोलते है ठीक है तो इसको भी आप लोग ध्यान रखो और इसको अगर synonym और बोलें इसको तो इसको हम लोग बोलेंगे family थीचती के फेमिली यह यह पेमिलिया राई जेसन ठीके जट एटी आई ओ एन्ठीक फेमिलराईजेसन और और इसको क्या बोल सकते हैं ठीके इतना आप लोग ध्यान रखो बाकि इसको हम लोग अगर बोलना चाहें तो पार्टनर या फिर फेलो स्रुरी इसका नहीं होगा ठी पार्टनर तो उसका था ठीक है इसको हम लोग कह सकते हैं बस इतना ही आप लोग ध्याण रख Seiक है ठीक है kijए मिनिंग होगा साइफर क्या होता है यह साइफर जो होता है यह साइफर मतलब कोडिपाइ करना होता ठीक है चीजों को सांकेतिक भासा में बदलना कोडिफाई करना ठीक है उसको बोलते हैं साइफर कोडिफाई एक्जाम में आया हुआ है सेनोनिमें इसको भी आप लोग ध्यान रखो ठीक है आगे बढ़ते है कुशन नंबर एट है इसको देखेंगे यहाँ पर कास्ट टू कांटिन्यू कीप अप प्रिजर्ब एस्टेट आप अफेर अएन एक्टिविटी एटी सी ठीक है तो मतलब कि किसी चीट को कांटिन्यू रखना बनाए रखना संदश्चित रखना उसको लोग क्या बोलते हैं ठीक है यह कोई स्टेट हो सकता है कोई एक्टिविटी हो सकती है उसको बनाए रखना तो क्या बोलेंगे पस्ट आप्शन है मेन टॉप नेक्स्ट है मेनली, नेक्स्ट है मेन टेन नेक्स्ट है मेन स्टेट क्या बोलेंगे आप सभी को पता है है इसको हम लोग maintain बोलते हैं ठीक है किसी चीज को maintain रखना ठीक है हमारा option number c correct होगा और main top का meaning क्या होता है main top जो है एक पट्रा आपने लकड़ी के देखा होगा ठीक है एक तरह का पट्रा होता है फिलाला आपके लिए important word नहीं है ठीक है इसको मत ध्यान रखिए ठीक है mainly और main stay यह सभी word आसान है हमारा जो option number c है यह correct होगा ठीक है आगे बढ़ते हैं कि taking heed और care being conscious इसको क्या बोलेंगे ठीक है सचेत होना ठीक है बहुत सावधानी बरतना सचेत होना उसको में लोग क्या बोलेंगे ठीक है ठीक है attention बोलेंगे ठीक है तो हमारे पास option है mindful mindless mindset और mind read क्या बोलेंगे इसको तो भई जो सावधानी बरतेगा उसको क्या बोलेंगे mindfulness जिसके अंदर कोई दिमाग ही नहीं है ठीक है या फिर mindset तो इसको बोलेंगे हम लोग mindful ठीक है mindful, mindful जो है काफी सतरक साथान ठीक है यह सब होगा बाकि और कोई भी word mindless आपको पता है mindset ठीक है, mind read यह कुछ नहीं है ठीक है, आगे बढ़ते हैं question number 10 है इसको देखिए the scientific study of worms and insects यह भी important है, exam में खुब पूछा आता है, इसको क्या बोलते हैं insect के study, कीट का अध्यान कीटों का अध्यान, उसको क्या बोलते हैं लोग उसको बोलते हैं, entomology ठीक है आपको पता होगा, entomology इसको बोला आता है ठीक है, बाकि anatomy क्या होता है anatomy होता है, सरीर किरीया विच्छान इसको बोलते हैneo ठीख है मतलब कि किसी चीज का बनावत का अध्यान जो होता है उसको बोलते हम लोग एन को एनाटोमीय जू जो यह आपको पता है ठीक अने मूँद्जी ग्या होता है। एसको सिलाविक भोलेंगे ठीक सिला लेक सिला लेक अनेमोलोजी आगे बढ़ते हैं 11 नमबर कुशन है इसको देखिए यानि कि इमानदारी कोई बर्ड आपको बताना इसमें कौन्स होगा इमानदारी जहां पर हो क्या बोलेंगे इंटेग्रिटी अप्टाइट और रिडिकल क्या बोलेंगे तो देखिए डिडिकल का मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है किसी का मजाग बनाना उपहास उडाना ठीक है डिडिकल यानि कि डिरीशन हो जाएगा या फिर जेस्टिंग कह सकते हो जेस्ट जेस्ट मतलब होता मजाग ठीक है किसी को मजाक बनाना uptight का मेनिग क्या होता है ठीक है अप educate का की मेनिंग होता है मैंने इसको आपרाइट पढ़ा था ठीक पहली armed देका तो and not relaxed यानि कि तनाव ग्रस्त ठीक घपराहट में और तनाव ग्रस्त इसको बोलते हैं अप्टाइट ठीक नर्वस ये यार वी ओ यू एस नर्वस हो जाएगा ठीक है integrity मतलब होता है इमानदारी यह हमारा correct answer होगा यहाँ पर integrity ठीक है और इस्ट्राकप का meaning क्या होता है तो इस्ट्राकप का meaning होता गमंडी ठीक है proud प्रावड ठीक है घमंडी प्रावड या फिर howty कह सकते हो h-a-u-d-h-t-y ठीक हावटी कह सकते हो यह इसके जो है सिनोनिम हो जाते हैं howty हो गया और आप इसको कह सकते हो सूपर सिलियस बोल सकते हो ठीक है प्रावड सूपर सिलियस हाउटी घमंडी यह होता इसका meaning आगे बढ़ते हैं question number 12 बहुत देखेंगे the one who makes maps ठीक है one who makes maps ठीक है जो map बनाता तो क्या बोलते हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं क्या इसको का जाता है बाकी artist, geographer, sculpture, sculpture मतलब मूर्ती बनाने वाला जो होता है उसको sculpture का जाता है ठीक आप समर नंबर बी यहां पर correct होगा आगे बढ़ेंगे 13 number question है the scientific study of the behavior, structure, physiology, classification and distribution of animal ठीक है यानि कि animal के बारे में पूरी जानकारी होना behavior उसका structure यह सब जो हम लोग इसको क्या बोलते हैं ठीक है देखो ecology बिल्कुल अलग है ठीक है यह क्या है यह परियावन से लिटेड है ठीक है पेट्रोलोजी यह रोक study आप रोक होता है ठीक है चट्टानों का अध्यान पत्रों का अध्यान यह होता है ठीक है आर्कियोलोजी भी नहीं होगा जू लोजी हमारा करेक्टर इंसर इसका हो जाएगा ठीक है इसको क्या बोलेंगे हम लोग जू लोजी ठीक है तो इसको भी आप लोग यहाँ पर ध्यान रखिए कि आगे बढ़ेंगे फोटीन नमबर कुष्चे है आनर गिवन फार सम अचीवमेंट ठीक है आनर गिवन फार सम अचीवमेंट कोई बहतरीन काम के लिए किसी बहतरीन अचीवमेंट के लिए जो आपको सम्मान मिलता है आनर मिलता है उसको हम लोग क्या बोलेंगे ठीक है तो प्लाकार्ड है सबसे इसमें लग रहा है ठीक है वोगा लवरेल ही हमारा जो है correct answer यहाँ पर होगा ठीक है तो इसको भी आप लोग ध्यान रखो लवरेल का मतलब होता है honor given for some achievement ठीक है किसी उपलबधी के लिए सम्मान मिलना उसको बोलते हैं लवरेल ठीक है और प्लाकार्ड इसका मेनिंग क् लेंगे इसको तो आप लोग ध्यान रखोंगे बाकी party gift आगे बढ़ते हैं फिप्टीन नंबर है killing of a person by another ठीक किसी ब्यक्ति की हत्या करना उसको क्या बोलते है homicide, democide, genocide, genocide, euthanasia क्या बोलेंगे तो देखो इसको बोलते हैं हम लोग क्या इसको बोलते है homicide ठीक है इसको क्या ब होता है people होता है ठीक तो इसको भी आप लोग ध्यान रखो जहां भी लगा हुआ उसको समझ लेना people होता है ठीक जैसे कोई word इसमें ध्यान करें अगर तो जैसे जैसे demography ठीक है और और क्या बोलेंगे जो लोग तंतर होता उसको क्या बोलेंगे ठीक है तो democracy हाँ democracy हो गया ठीक है इन सब में root word dem होता है जिसका मतलब होता है people ठीक है और एक और अच्छा word होता है ठीक है जिससे ध्यान नहीं आ रहा है ठीक है dem से होता है ठीक है तो जहां भी dem आए इसका समझ लेना कि इसका मतलब people होता है ठीक है तो यहां पर लोगों क के हत्या बहुत सारे लोगों के हत्या उसको बोलते हैं डेमोसाइड ठीक है और जेनोसाइड क्या होता है किसी के मतलब पूरे जनरेशन के हत्या कर देना उसको बोलते हम लोग जेनेसाइड और इउथानेसिया मीनिंग होता है इच्छा मिर्तिव ठीक है इच्छा मिर्तिव ज not afraid after the vast moving water इसमें पताओ क्या होगा तो आपको क्येवल इतने के मेनिंग यहां पर बताना ठीक है यहां पर underlined था यहां पर था underlined ठीक है तो इसका जो one word में हम लोग क्या बोलेंगे यानि के fast moving water को one word में क्या बोला जाएगा ठीक है तो इसको हम लोग बोलते हैं torrent क्या बोलते हैं torrent कोई भी water या फिर कोई भी liquid जब move करता है तो इसको हम लोग torrent बोलते हैं ठीक है बाकी current fluid, fluid मतलब बाल होता है overflow मतलब भी बाल होता है ठीक है इस दोनों synonym है यहाँ पर torrent हमारा जो है correct answer होगा इसको भी आप लोग ध्यान connection to promote immunity against a disease यानिके सीथिजी बात है वेक्षीन लगाना उसको अम लोग क्या बोलते हैं ठीक वेक्सिन लगाने को ठीक है allora इन्वेंडो है इन्नुएयट है इन्नुमेरेट है। ठीक है तो देखो इन्नुएट का मतलब क्या होता नेया। इन्नुमेरेट मतलब असंक ठीक है इ कैpsy इसको बोलेंगे इसको भूलेंगे इसको बलुए यही हमारा इंसर है इनग्ल comparing इसका मतलब हुता है खाना यांनी कि यूद्ट का मतलब होता है उवचीन लगाना बाइस उतुपहिस लोगाना टिक है तो इसका हो जाएगानेक्स्ट कुषिन प है narrow who knows all things जो सब कुछ जानता है उसको क्या बोलेंगे ठीक है तो फस्ट आप से ने Omnipotent, Omnipotent, Oligarchy, Ostracize देखें यहां से कुछ Omni एक Root Word होता है ठीक Omni, Omni और इसका मेनिंग होता है All ठीक हो, Omni का मेनिंग क्या होता है All होता है, इसको आप लोग ध्यान रखो, Omn, I, ठीक है, Omni, यह होता है Root Word ठीक है, इसका मेनिंग होता है All अब यह किसी भी चीज में इसको लगा दो जैसे Omni Scient है यहां पर जो सब कुछ जानता है Omni Scient, Scient मतलब Knowledge, ग्यान ठीक है यह हमारा Correct answer होगा, जैसे Omni Potent, ठीक है, Omni Potent, Potent मतलब होता Power, Omni मतलब All तो जिसके पास पूरी Power हो, उसको Omni Potent बोलेंगे, ठीक है जैसे Omni Vores, Omni मतलब All, और Vores मतलब खाना, ठीक है तो मतलब जो सब कुछ खाए, उसको Omni Vores बोलेंगे, तो इस तरीके से Omni Vores को आप लोग ध्यान रखोगे एक्जाम में बहुत सारे कुछिन इससे पूछे गए हैं, ठीक है बाकि Oligarchi क्या होता है, Oligarchi होता है, गौवर्मेंट रन बाई few people, ठीक है आगे बढ़ेंगे, इसका option number A हमारा correct हो जाएगा 19 number, someone who is reserved and shy जो कम बोलता है, ठीक है, reserved है, जो कम बोलता है, जो सरमीला, उसको क्या बोलेंगे, ठीक है तो social, extrovert, recessive, introvert, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जेकि extrovert होता है जो अधिक बोलने वाला होता है, जो बिल्कुल भी साई नहीं है, उसको बोलते है, extrovert और introvert होता है, जो कम बोलता है जो साई है, सरमीला है, उसको बोलते है, introvert, option number D हमारा यहाँ पर correct हो जाएगा, ठीक है, आगे बढ़ते है next question देखिए हैं आपर, 20 number है, एक group of worshipers, ठीक है, जो मतलब जो धार्मिक लोगों का जो group होता है जो सभा होती है, उसको क्या बोलते हैं, ठीक है, तो आप सभी को पता है, इसको हम लोग congregation बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, congregation, constellation क्या होता है, group of stars, ठीक है इसको हम लोग constellation भी बोलते हैं, galaxy बोलते हैं, इसको ठीक है, galaxy भी कहा जाता है इसको, group of stars को, एक कारवा है, ठीक है, जो लोगों का दल होता है, उसको कारवा बोलते हैं, ठीक है, आगे बढ़ेंगे question number 21, happy development or happening of events by chance, ठीक है, कोई चीज जो अचानक हो जाए, by chance हो जाए, उसको क्या बोलेंगे, ठीक है तो first option है incident, next है suddenly, serendipity, और occurrence, ठीक है, तो occurrence मतलब कोई चीज़ घटना होती है, उसको occurrence कहा जाता है और suddenly मतलब अचानक incident, ठीक है, यह भी घटना है, और एक option बज़ गया, serendipity, ठीक है, तो यही हमारा जो है God या फिर जो पवित्र चीज़ें है, sacred things है, उनकी आलोचना करना, ठीक है, उसकी आलोचना करना, उसके बारे में भद्धा, कमेंट करना, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, ठीक है इसको बोलते हैं, इसको बोलेंगे हिंदी में, इस निंदा, ठीक है, आपने सुना होगा, इस निंदा बोलते हैं, ठीक, ब्लास भेमी, और contamination, contamination, contaminate करना है, यानिक दूसित करना होता है, तो इसको भी आप लोग ध्यान रखोगे, ठीक है, irreverence मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, अपमान, ठीक है, अपमान को, अगर, meaning और बताएं, इसका, humiliation, ठीक है, humiliation हो जाएगा, लिख लेना, humiliation, ठीक है, आगे बढ़ते है renunciation मतलब क्यों होता है, त्याग होता है, ठीक, renunciation मतलब होता है, त्याग, give up, आगे बढ़ेंगे, 23 नमबर कुश्चन है, to become a strong person in spite of many difficulties, ठीक है, तो बहुत सारी difficulties के बाद strong person होना, उसको क्या बोलते हैं, ठीक है, angious, triggered, safe, resilient, क्या बोलेंगे उसको, एक ही आपसन में दिख रह safe, नहीं होगा, trigger मतलब, उतसाहित करना के से को, ठीक है, angious, यह भी आपको पता है, एक option बचा है, resilient, यह हमारा correct answer हो जाएगा, ठीक है, और resilient, एक तो यह meaning होता है, ठीक है, बहुत साई difficulty के बाद strong बने रहना, ठीक है, और इसका meaning लचीला भी होता है, ठीक है, जो बहुत लच दोनों होती है, आपको दोनों ध्यान रखना है, आगे बढ़ते हैं, 24 नहीं, a large group of people, इसको क्या बोलते है, a large group of people, तो convocation, flock, herd, horde, बताओ क्या होगा, तो यहां तयार सभी word एक जैसे हैं, ठीक है, तो देखो, flock क्या होता है, flock होता है, group of birds, ठीक है, जो birds का, एक ही प्रकार की जो birds होती हैं, उनका group होता है, ठीक है, बाकी वैसे सब ही का meaning आपर, तीनों का meaning समू होता है, ठीक है, बहुसाय लोगों की भेड, ठीक है, लेकिन यहापर group of birds, इसको कह सकते हो, ठीक है, herd क्या होता है, herd होता है, जानुरों क जुन्ट ठीक है गुरूप आप एनिमल्स एनिमल्स और होड होता है गुरूप आप पीपल यह हमारा यहां पर करेक्ट एंसर हो जाएगा ओप्सन नमबर डी ठीक है तो गुरूप आप पेपल हम लोग इसको बोलेंगे होड ठीक है कन्वोकेशन मतलब किसी पावर इस्वर का आवान करना ठीक है उसको बोलते हैं कन्वोकेशन ठीक है बाकि यह सभी तीनों गुरूप से लेटेट हैं लेकिन यहां पर अलग है तो थोड़ा सा आप इसको ध्यान रखना इसको होड बोलते हैं गुरूप आप पेपल को ठीक है यह बर्ड का होता है same bird same kind की बर्ड हो जिस होती है और यह animals का गुरूप होता है आगे बढ़ेंगे लिए 25 नमर कुशन है person living अईarta 동안 झीक है जब Nejए सेम टाइम पर दो लोग होते हैं तो उसको क्या बोलते हैं उसको मों लोग बोलते हैं क्या contemporary ठीक है इसko क्या बोलते है contemporary कहा जाता है इसको भी ध्यान रखो और यह जो है concrete इसको क्या बोलते हैं बढ़िया वर्ट है ठीक है concrete इसका मतलब होता है a woman who flirt ठीक है a woman who flirt f l i r t women who flirt ठीक है मतलब ऐसी महिला जो बहुत मतलब flirt करती है नकरा दिखाती है उसको बोलते है concrete ठीक है एक मज़े की बात आपको यहाँ पर बताते हैं कि एक root word होता है e double t e ठीक है e double t e आपने देखा होगा लेकिन आपको पता नहीं होगा इसका मेनिंग या तो women's related होता है या तो किसी महिला से related होगा या फिर चीजों को small करने के लिए आता है ठीक है small छोटा बना देता है small जैसे small के बारे में बताएं तो जैसे आपने cigarette नाम सुना ठीक cigarette cigarette e double t e ठीक है यह होती cigarette की spilling ठीक है आज से आप cigarette की spilling कभी नहीं भोलोगी ठीक है यह होता है root word देखो आपने पढ़ा होगा cigar cigar सुना होगा नाम ठीक है फिल्मी उगर हम देखा होगा बड़ी सी cigarette जो होती है उसको cigar बोलते है ठीक है यह जो छोटी piece आती है इसकी इसको हम लोग cigarette इस तरीके बोलते है तो उसके last में E-T-E लगा दिया वो इसमाल हो गया वो बड़ा था पहले cigar क्या होता है बड़ा होता है उसमें E-T-E लगा दिया तो छोटा होगा ठीक है तो उसको हम लोग cigarette बोलने लगे ठीक है जब किसी word के last में आता है E-T-E तो वहाँ पर इसका meaning या तो women से संबंदित होता है या फिर छोटा चीज होता है ठीक है यैसे यहाँ पर concrete है तो यह women से संबंदित है ठीक है women who floods ठीक है तो इसको आप लोग ध्यान रखोगे root word इस भी ध्यान रखना आप लोग हो सकता है कभी मतलब दिक्कत पढ़ जाए किसी कोई word ना समझ में है तो आप थोड़ा सा अंदाज इससे लगा सकते हो बाकि cosmopolitan जो पूरी दुनिया को एक समझता है ठीक है आपको पता ही होगा कला आदी का जो परकी होगता है ठीक है आपसन नमबर एस का जो है correct होगा next question 26 नमबर है when her teacher calls her a person who cannot be corrected ठीक है तो आपको बताना है यहाँ से यहाँ तक का one word a person who cannot be corrected मतलब ऐसा person जो correct नहीं हो सकता उसको क्या बोलते हैं उसको बोलते हैं उसको बोलते हैं जो correct नहीं हो सकता इन्कोरीजिबल बोलते हैं ठीक है बाकी बाकी सब सही है ठीक है obedient क्या होता है आज्याकारी होता है सभी आसान वर्ड़ है आगे बढ़ते है 27 नमबर कुशन है one who believes in his fate ठीक है जो भाग पर विष्वास करने वाला होता है उसको क्या बोलते है fatalist, fastidious, fugitive, fanatic क्या बोलेंगे उसको बोलते है fatalist ठीक है जो भाग पर बहुत अधिक विष्वास करता है जो भाग साली होता है भाग साली नहीं मतलब भाग पर विश्वास करने वाला उसको fatalist का जाता है ठीक है आगे बढ़ेंगे forget you मतलब होता भगोडा ठीक है भगोडा जैसे कुछ लोग देश छोड़ कर भाग जाते हैं जैसे कुछ लोग गये थे ठीक है नीरो मोदी और भी जो लोग गये हैं ठीक है तो उनको forget भगोडा को बोलते हैं ठीक है fanatic मतलब होता है cutter आगे बढ़ेंगे to take hold आप forcibly और suddenly ठीक है तो मतलब किसी चीज़ को पकड़ना forcibly या फिर suddenly ठीक है forcibly मतलब force के साथ किसी को जगड़ लेना किसी को पकड़ लेना जब्त कर लेना उसको क्या बोलते हैं ठीक है size करना, liberate करना, release करना relinquish क्या बोलते हैं इसको liberate और size एक ही meaning रखते हैं ठीक है दोनों का मतलब का होता है मुक्त करना size मतलब होता है पकड़ के रखना option number A size हमारा correct answer हो जाएगा और relinquish जो होता है इसका मतलब होता है त्याग देना या फिछोड़ना ठीक, relinquish को इसका मतलब क्या होता है त्यागना या फिछोड़ना आप इसको force 1 कह सकते हो ठीक है force 1 force 1 बोलेंगे ठीक आगे बढ़ते हैं और दोस्तों please आप लोग video को share करना अपने दोस्तों के साथ में और अकर आप चैनल पर नए है तो please आप लोग subscribe जरूर कर लेना ठीक है और वीडियो को like करना और यहाँ पर आप playlist में जाएंगे तो आपको one word की playlist EDM की playlist हर एक चीज की playlist मिलेगी exam wise भी है topic wise भी है आप जैसा देखना चाहें वैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर इतना ज़्यादा हमने videos दे दिये हैं कि आपको English में कोई problem नहींगी बस केवल हमने grammar का part नहीं दिया है भी तक थोड़ा सही दिया है ठीक है तो आप लोग केवल अपनी grammar त्यार कर लीजे बाकी अगर आप यहाँ से पूरा हमारे videos देखेंगे तो आपको कभी exam में problem नहीं होगी English में अच्छा score कर पाएंगे ठीक है कहीं भटकने जरूत नहीं है क्यों आप playlist में जाएए वहाँ से videos लगाना शुरू करिए आपका score बहुत ही अच्छा हो जाएगा ठीक है बाकी आप लोग समझदार है आपको क्या करना है आपको पता ही है ठीक है 29 number question है someone who does not believe that God exists ठीक है जो ईश्वर के existence पर सवाल उठाता उसको क्या बोलते है ठीक है प्रिष्ट मतलब होता है पुजारी नन मतलब भी होता है भाई पुजारी से समझदी ठीक है आगे बढ़ेंगे question number 30 ठीक है the arrangement of events or dates in order of their occurrence ठीक है मतलब घटनाओ को क्रम में लगाना ठीक है arrangement करके लगाना उनके time की साब से ठीक है 2010 में ही दूसरे महिने हुआ तो इस तरीके से चीजों को बेवस्थित करके लगाना समय के नुसार उसको क्या बोलते है chronology, axiome, serially ठीक है और ducat क्या बोलते है इसको इसको हम लोग बोलते है chronology ठीक है इसको भी आप लोग ध्यान रखोगे और axiome क्या होता है axiome होता है इसका meaning बोलते हैं हम लोग सत्य अत्वा मानने कथन यह आपके one word में आ चुका पहले exam में ठीक है axiome, सत्य अत्वा जो मानने कथन होते हैं उनको बोलते हैं ठीक है आप इसको theory या फिर principle भी कह सकते हो ठीक है theory principle इसका synonym हो जाएगा और बाकी तो ठीक है डकेट क्या होता है डकेट का मतलब होता प्रमाड दलील ठीक है प्रमाड या फिर evidence proof कह सकते हो ठीक हो ठीक है यह होता है डकेट आगे बढ़ते हैं इसको confused नहीं हो ना यह serial है ठीक है serial से बना हुआ है serial यानी क्रम से ठीक है वह है आगे बढ़ते हैं 31 number question है seeing the danger of a group of governed by old people रतन planned to recruit young people for his project ठीक है तो जो यलो कोलर से लिखा हुआ है इतने का आपको बताना है one word ठीक है एक group governed by old people ठीक है तो old people के लिए हमारे पास जो root word होता है वो क्या होता है उसको बोलते हम लोग जी ठीक है यह जब किसी word के साथ में लगा होता है तो वहाँ पर old people से related होता है ठीक है old people ठीक है आप जब भी दोखोगे old people का यह root word आपको वहाँ पर मिलेगा ठीक है तो कौन सो आपसर होगा आपसर नंबर C हमारा यहाँ पर correct हो ठीक है बाकी plutocracy के अगर बात करें तो यह क्या होता है जो धनी लोगों का जो सरकार होती धनी लोगों की उसको हम लोग plutocracy बोलते हैं इंगलिस में बोलें तो government run by rich people ठीक है तदर्थ वाद बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं तदर्थ वाद management without a formal structure that changes easily with each situation मतलब कि कोई जैसे आपने क्या बोलते हैं आपने quality पढ़ी होगी ठीक quality में बोलते हैं ना कि एक तदर्थ नियाल है या फिर तदर्थ नियाधिस्क नियुक्ति की जा सकती है आपने पढ़ा होगा इसा ठीक है मतलब कि कोई चीज फार्मल नहीं है बस आइसे वहाँ पर यूज कर सकते हो ज्यदा important वर्ड नहीं है आप इन तीनों वर्ड को ध्यार न रखो ठीक आगे बढ़ेंगे 32 नमबर rarely not open ठीक है कोई चीज बहुत रेरली है ठीक है उसको क्या बोलेंगे तो है बीच्वली seldom frequently routinely क्या बोलेंगे उसको हम लोग बोलते है seldom कभी कभार जो होता है ठीक है और frequently भी उसी से रेलेटर होता है लेकिन ये चिटपूट होता रहता है ठीक है ठोड़े थोड़े समय पर लेकिन ये कभी कभार ठीक है और है वेच्वली आतन होता है आदत से संबंदित है रूटीन है आगे बढ़ते हैं 33 number question है एक person who regards the whole world as his country तो अभी हमने थोड़े देर पहले इस word की बात की थी इसको क्या बोलते है जो पूरी दुनिया को अपना मानता है ठीक है उसके लिए कोई देश की सीमा नहीं है ठीक है ना कोई भारत है ना कोई पाकिस्तान ना कोई चाहिना ठीक है उसके लिए सब एक थी नहीं कोई है तो उसको क्या बोलते हैं उसको बोलते है कास्मोफ जाया है उसका मतलब वर्ल Tech Bereich ब्रहांट और मेट्रो पोलिटन यहां पर मेट्रो रूट वर्डर है chief सिटी स्लमादित ठीक है पर बड़ी जो सहर होते को मेट्रोपॉलिटन बोला जाता है ठीक है countryman और मतलब countryman क्या मतलब जो एक ही देश के रहने वाई लोग उनको countryman कहा जाता है convalescence यह अच्छा वर्ड है convalescence recover from illness ठीक है recover from illness बीमारी से ठीक होते हैं जो इस्थिती होती है उसको बोलते है convalescence ठीक है आगे बढ़ें ठीक है तो convalescence important वर्ड है द्यान रखिएगा इसका जो correct answer होगा option number D casmopolitan ठीक है आगे बढ़ते हैं 34 number है so delicate or precise as to be difficult to analyze और describe इसको क्या बोलते है ठीक है तो इसको बोलते हैं लोग precise precise मतलब क्या उत्साटी छोटा सा delicate मतलब भी होता है छोटा सा ठीक है तो इसका जो correct answer होगा वहगा subtle यानि कि इसका meaning होता है source more ठीक है source मतलब इसमाल ठीक है कोई चीज मतलब बहुत सटीक है बहुत precise है छोटा है जिसको बहुत ज्यादा difficult है किसमे analyze करने में या फिर describe करने में ठीक है जिसको कह सकते हो इस explain करना बहुत मुश्किल हो ठीक बहुत छोटा हो उसको बोलते हम लोग सबडल ठीक है सबडल बोलते हैं बाकी suitable complex enagram यह सब नहीं होगा ठीक है suitable आप पता है complex भी आपको पता होगा ठीक है enagram मतलब क्या होता है ठीक enagram का मतलब होता है किसी word या phrase को rearrangement करके एक नया word बना देना उसको बोलते हैं लोग enagram ठीक है आइस मैन एक वर्ड लिखा हुआ ठीक है इसको हम अगर री अरेंज करें तो इसको हम बना सकते हैं क्या क्या बना सकते हैं सिनेमा ठीक है आइस मैन से क्या बन सकता है सिनेमा बन सकता है ठीक है तो मतलब इसी को बोलते हैं एना ग्राम ठीक है किसी एक वर्ड को किसी फ्रेस को री अरेंज करके नया वर्ड बना देना उसको बोलते हैं एनग्राम ठीक है तो इसको भी आप लोग ध्यान रखो आगे बढ़ते हैं 35 नंबर है try hard to do or achieve something किसी जीच को पाने के लिए बहुत तगड़ी मेहनत करना उसको क्या बोलते हैं ठीक है इंडेंजर मतलब खत्रे में होना ठीक है आगे बढ़ेंगे intent कमेनिंग होता है मांगना या फिर मांग करना ठीक है मांगना या फिर मांग करना है आगे बढ़ते हैं 36 नंबर है और आपको इस वाले पार्ट का बताना है one word having no sympathy मतलब कि जिसके अंदर कोई sympathy नहीं हो जिसके अंदर कोई भी दया नहीं है उसको क्या बोलते हैं तो हमारे पास merciful, careless, tender और compassionate ठीक है क्या बोलते हैं इसको merciful मतलब दया लू, compassionate भी वही होता है ठीक दोनों लगपक सिनोनिम है tender मतलब कोमल, नाजुप, ठीक है क्या होगा हमारा answer, careless, careless का meaning होता है समवेदन हीन, जिसके अंदर कोई भी समवेदना नहीं है, ठीक है mercy less, इसको बोलेंगे mercy less, ठीक है जिसको mercy less है, ठीक है, तो इसको भी आप लोग लिख लेना, mercy less, उसको बोलता है है, having no sympathy, option number B हमारा correct answer होगा, ठीक है, आगे बढ़ेंगे, 37 number question, इसका आपको बताना है meaning, ठीक है यह तो conductor है, conductor नहीं होगा, कैली ग्राफर हमने आपको बताया था, जो अच्छी लेक, जिसकी writing बहुत अच्छी बनती है, लिखने में, कैली ग्राफर होता है, ठीक है cardiologist, यहाँ पर root word है cardio, जिसका मतलब होता है heart, ठीक है, यानि कि study of heart, जो specialist होते है heart के, उसको बोलते है, cardiologist, next question, one who is bad in spelling, ठीक है, जिसकी spelling बहुत खराब है, ठीक है, जो word को लिख ला है, कि उसकी spelling गलत हो जाती है, उसको क्या बोलते है, ठीक है कैको ग्राफर, फोटोग्राफर, कोरियो ग्राफर, जोविनेस्ट, क्या बोलते हैं इसको तो देखे, root word है कैको, root word क्या है कैको, कैको जहाँ भी मिले, आपको पता लग जाएगा, इसका मीनिंग होता है, ठीक है, ठीक है कैको, तो इसका हमारा, हमारा करेक्ट एंसर क्या होगा, कैको ग्राफर, ठीक, ग्राफ मतलब होता है, ठीक है, जैसे कैली वर्ट था ना, पीछे, कैली ग्राफर, कैली मतलब होता है, गुड, अच्छा, ठीक है, तो अच्छी लिखावट, कैली ग्राफर, ठीक है, उसी संब दान्स से और चवविनिस्ट का मिनिंग आपको पता होना चाहिए जो अपने देश से बहुत अधिक लगाव रखता है ठीक है अंध देश भक्ती इसको बलते हैं ठीक है अंध देश भक्ती नेशनलिस्ट या फिर अच्छा वर्ड बोलें तो जिंगो जिंगो वर्ड ठीक है इसको बोलते हैं जोविनिस्ट नेशनलिस्ट अंध देश भक्ती ठीक है आगे बढ़ते हैं 39 नंबर कुस्चन है दा मेन करेक्टर इन ए स्टोरी एंटागोनिस्ट प्रोटागोनिस्ट लीडर प्लेयर क्या बोलते हैं इसको इसको बोलते हैं लोग क्या जो किसी स्टोरी का main character होताए उसको क्या बोलेंगे उसको बोलते है protagonist देखे एक होता है root word enter एक होता है proto ठीक है Enter मतलब villain परोडा हिरो जो किसी जीज में hero होई किसी जीज का main है उसको क्या बोलते है hero बोलते हैं तिया हमारा हो जाएगा protagonist ठीक है लीडर, प्लेयर यह सब नहीं होगा आगे बढ़ते हैं 40 नमबर है एलेटर, पॉयम, एटीसी, whose other is unknown क्या बोलते हैं इसको बहुत ही आसान है इसको anonymous बोला आता है जिसके लेखक का पता ना हो anonymous ठीक है और आगे बढ़ते हैं 41 नमबर कुस्चन है और यह हमारा जो है आज का last question ठीक है तो आप लोगों से एक बार फिर से गहना चाहूँगा प्लीज आप लोग वीडियो को share करना ठीक है, चैनल को subscribe करना, like करना वीडियो को और इसकी अगर आप PDF चाहते हैं तो description में telegram का link है वहाँ से आप join कर सकते हो, ठीक है एक government that takes decision based on the recommendations आप state officials, instead of elected representatives ठीक है, इसको क्या बोलते हैं मतलब की government that takes decision मतलब ऐसी सरकार जो decision लेती है किसके recommendation पर, जो वहाँ पर officials होते हैं, ठीक है जो कर्मचारी होते हैं, कर्मचारियों के recommendation पर जो decision ले जाता है वहाँ पर सरकार decision नहीं लेती है वहाँ पर जो, जैसे IIS अधिकारी वो गयरा हो गए है उनके द्वारा जो decision लिया जाता, उसको क्या बोलते हैं उस सरकार को, उसको यहाँ पर है gerantocracy, democracy, autocracy, bureaucracy क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं, bureau crazy तो आप लोग इसको भी ध्यान रख होगे, ठीक है यह फिर से आ गया ठीक है, यह starting में आया था न, क्या होता है government run by old people, जीन प्रक्रेशी ठीक, democracy, यह हमने आपको dem root word बताया था, ठीक, dem, dem, मतलब लोगों का सासन, मतलब लोगतंत्र, ठीक है तो यह था आज का one word substitution, आपको कैसा लगा, अगर कोई भी query हो आपकी, या फिर कोई भी word, कोई भी question ना सौन में आ हो उसके लिए आप लोग comment जरूर करें, ठीक है, comment करके जरूर पूछें, हम आपके comment का जरूर जवाब देंगे, ठीक है बाकी मिलते हैं next वीडियो में, next वीडियो आपकी आप सुनोनिम एंटोनिम, किसे जीट के हम ले करके आएंगे, ठीक है तो आप लोग उसके लिए भी देखते रहें, और बाकी वीडियो भी आप लोग जरूर देखें, ठीक है तो मिलते हैं next वीडियो में, thank you, all the best